हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? स्वागत है आप सभी का Pandey ji technical के एक नए वीडियो में। दोस्तों आज मैं आपको बताने वाला हूं कि polytechnic entrance exam 2024, ठीक है, मतलब कि ऐसे बच्चे जो 2024 पे एंट्रेंस एग्जाम देंगे उनके पास बहुत बड़ा कंफ्यूजन ये है कि सर polytechnic entrance exam का Form कब आएगा, एग्जाम कब होगा, और तीसरा जो सबसे बड़ा सवाल है कि तैयारी कैसे करें, polytechnic entrance exam की तैयारी हमें कैसे करनी चाहिए, क्योंकि अब जो है थोड़ा सा पैटर्न बदल चुका है और आपको जो है बदले हुए पैटर्न के अनुसार चलना पड़ेगा, तब जाकर के आपको जो है सरकारी polytechnic कॉलेज में एडमिशन मिल पाएगा, सरकारी कॉलेज आपको मिल पाएगा। तो सारी बातों के बारे में हम जानकारी देंगे। सबसे पहले सवाल से शुरू करते हैं। उसके पहले मैं आपको बता दूं, चैनल पे नए हैं तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि आपको लेटेस्ट वीडियो की जानकारी सबसे पहले मिलती रहे। लेकिन एक खुशखबरी जो आपके लिए है वो ये है दोस्तों कि अब जो है polytechnic entrance exam में माइनस मार्किंग के कॉन्सेप्ट को हटा दिया गया है। जो माइनस मार्किंग का कॉन्सेप्ट आपका पहले हुआ करता था एंट्रेंस एग्जाम में, अब वो माइनस मार्किंग का कॉन्सेप्ट आपका बिल्कुल भी नहीं है, ठीक है। अब माइनस मार्किंग का कॉन्सेप्ट आपका नहीं है, तो जब आपका माइनस मार्किंग का कॉन्सेप्ट नहीं है दोस्तों तो आपको बिल्कुल टेंशन नहीं लेना है, ठीक है ना। तो अब आपको जो है बिल्कुल खुले मन से तैयारी करना है और जितना क्वेश्चन आ जाए उनमें जो है अपना हंड्रेड परसेंट देना है। तो सबसे पहले बात करेंगे दोस्तों कि polytechnic entrance exam का Form आपका कब आएगा। काफ़ी ज़्यादा तेज़ी के साथ अब आपका प्रोसेस चल रहा है, ठीक है। अब इस बार आपका लेट नहीं होने वाला है, पहले ही मैं आपको बता देता हूं। आपका जो Form है दोस्तों ये आप लोगों का आने वाला है दोस्तों, आप लोगों का दिसंबर के फर्स्ट वीक में आपको जो है Form देखने को मिल जाएगा। Form आप लोगों का काफ़ी ज़्यादा दिनों तक भरा जाता है, उस पर कोई टेंशन की बात नहीं है, क्योंकि एक अच्छे खासे आवेदन जीकप के पास आते हैं। क्योंकि polytechnic के इस बार अगर हम बात करें दोस्तों तो चार लाख से प्लस स्टूडेंट इस बार जो है एंट्रेंस एग्जाम में बैठे हैं, तो उसमें तो आपको टेंशन ही नहीं लेना है, क्योंकि अब जो है आप लोगों का Form जो है अच्छे खासे संख्या में polytechnic के Form आप लोगों के भरे जा रहे हैं, कोई टेंशन नहीं है, ठीक है। दिसंबर में आप लोगों का Form आ जाएगा और हमें उम्मीद है कि आप लोगों का लगभग पूरा दिसंबर आप लोगों का Form भरा जाएगा। लेकिन पेपर जो कि आपके लिए सबसे महत्वपूर्ण है, ऑनलाइन एग्जाम होगा आप लोगों का, सीबीटी एग्जाम होगा, कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा, आप लोगों को पहले ही मालूम है।
पहले आपका ये पेपर ऑफलाइन हुआ करता था, लेकिन अब पेपर ऑनलाइन होगा, ठीक है। अब 2023 में भी आपका ऑनलाइन हुआ है, 2023 के बाद से जितने एंट्रेंस एग्जाम वाले होंगे सारे पेपर आपके ऑनलाइन होंगे। इसके पहले आपका जो है पेपर ऑफलाइन कराया जाता था, ठीक है। अलग अलग दिन आप लोगों का पेपर होता था, लेकिन पेपर आपका ऑफलाइन ही होता था। लेकिन अब जो है आपका ये है कि एग्जाम आपका कब होने वाला है, तो जब आपका दिसंबर में फॉर्म आ जाएगा ना दोस्तों, तो इस बार जून जुलाई वाला कॉन्सेप्ट नहीं रहेगा कि इतना लेट से आप लोगों का एग्जाम होगा, पहले से ही प्रोसेस इसीलिए चल रहा है, ठीक है। तो आप इतना मान करके चलिए कि अप्रैल तक आपका जो है पेपर हो जाएगा। अब इसमें आपको दो तीन काम करना है। पहला ये कि अब आपका जो है थोड़ा सा एंट्रेंस एग्जाम की तैयारी भी करनी है और आपको अपने बोर्ड एग्जाम की भी तैयारी करनी है। भाई दोनों करना है ना, एंट्रेंस एग्जाम की भी तैयारी करनी है और आपको बोर्ड एग्जाम की भी तैयारी करनी है, ठीक है। एंट्रेंस एग्जाम भी आपको देना है, कोई समस्या नहीं है, और बोर्ड में भी नंबर कम नहीं आने चाहिए और सरकारी कॉलेज में मिलना चाहिए। तो थोड़ा सा तैयारी का स्पीड आपको बढ़ाना पड़ेगा भाई। तैयारी का जो रफ्तार है अगर आप इसको बढ़ाएंगे तब जा कर के आपका मामला बनेगा, तब जा कर के आपका काम आपका बनने वाला है, ठीक है। और अगर आप तैयारी का स्पीड नहीं बढ़ाएंगे तो थोड़ा सा आपके लिए प्रॉब्लम तो होगा ही होगा दोस्तों, ठीक है। अब इसके लिए तैयारी कैसे करें, जो सबसे बड़ा सवाल आपके पास आ रहा है, ये इसलिए आ रहा है कि पहले ऐसा होता था ना कि दसवीं लेवल के एग्जाम को, ठीक है, दसवीं लेवल के किताब को अगर आप पढ़ लेते थे तो पॉलिटेक्निक एंट्रेंस एग्जाम आपका क्लियर हो जाता था, ठीक है। पॉलिटेक्निक एंट्रेंस एग्जाम क्लियर करने के लिए आपको बहुत ज़्यादा पापड़ पहले नहीं बेलना पड़ता था। आप और मैं सिंपल एक बात कहते थे कि क्लास टेंथ लेवल के स्टैंडर्ड का आप साइंस के भी क्वेश्चन को सॉल्व कर लो और टेंथ स्टैंडर्ड का आप मैथ्स को भी सॉल्व कर लो तो आपका काम हो जाएगा। लेकिन अब क्या है, अब ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि अब हाल ही में जो आपने पेपर देखा है, चाहे आप बिहार बोर्ड के पेपर को एनालिसिस कर लीजिए या यूपी बोर्ड के पेपर को एनालिसिस कर लीजिए, आपको तो इतना बात ज़रूर मालूम चलेगा कि दोनों जगहों पे थोड़ा सा डिफरेंस ये है कि क्लास ट्वेल्थ स्टैंडर्ड के पेपर आपके पूछे जा रहे हैं। कहीं कहीं साइंस का क्वेश्चन, साइंस का पोर्शन आपका ट्वेल्थ स्टैंडर्ड का पूछा गया, कहीं कहीं मैथ में आपका जो है मैट्रिक्स से क्वेश्चन पूछा गया, कहीं कहीं आप लोगों का मैथ में डिटर्मिनेंट से क्वेश्चन पूछा गया, कहीं कहीं मैथ में आप लोगों का प्रोबेबिलिटी से क्वेश्चन पूछा गया। तो जाहिर सी बात है कि टेंथ स्टैंडर्ड का चीज़ें तो नहीं हैं, ट्वेल्थ स्टैंडर्ड की चीज़ें हैं। ट्वेल्थ स्टैंडर्ड की चीज़ें आपसे पूछी जा रही हैं और ट्वेल्थ स्टैंडर्ड की चीज़ें आपको अच्छे से पढ़नी पड़ेंगी, तब जा कर के आपका काम हो पाएगा, ठीक है।
तो ट्वेल्थ स्टैंडर्ड की चीज़ें आपको लेकर के मार्केट में आनी है और तैयारी उस हिसाब से करना है। अब एक्चुअली में ऐसा नहीं है, मैं ये कह रहा हूँ ट्वेल्थ स्टैंडर्ड का है तो सारी चीज़ें आपको ट्वेल्थ स्टैंडर्ड की ही चलेंगी। एटी ट्वेंटी का रेशियो चल रहा है जिसमें एटी परसेंट आप लोगों का टेंथ स्टैंडर्ड के क्वेश्चन है, ट्वेंटी परसेंट आप लोग को जो है ट्वेल्थ स्टैंडर्ड के क्वेश्चन है। अब इसमें आपका साइंस भी हो सकता है और इसमें आपका मैथ भी हो सकता है, ये कोई नहीं कह सकता कि कौन सा स्टैंडर्ड का पेपर आपका पूछा जाएगा। मैथ और साइंस दोनों में से कुछ भी हो सकता है, लेकिन आप लोगों को इतना तो काम करना पड़ेगा, ठीक है। अब तैयारी इसका कैसे होगा भाई, polytechnic entrance exam की तैयारी आपकी कैसे होगी? तो एंट्रेंस एग्जाम की जो ज़बरदस्त तैयारी है वो आप लोगों की एक ही शर्त पर होगी और वो है आप लोगों का कि आपको थोड़ा सा फोकस होकर के अपनी पढ़ाई को कंप्लीट करना पड़ेगा। अपने टेंथ और ट्वेल्थ के पूरे किताब के एमसीक्यूज को सॉल्व करना पड़ेगा, नोट्स बनाना पड़ेगा, उसको पर्टिकुलरली रिवाइज करना पड़ेगा, प्रीवियस ईयर के पेपर को देखना पड़ेगा, Pandey ji technical के कोर्स को लेना पड़ेगा और Pandey ji technical के यूट्यूब वीडियो को तो लगातार फॉलो आपको करना ही पड़ेगा। तो ये सारी चीज़ें दोस्तों आपको लेकर के चलनी है। अगर आपने इतनी चीज़ें लेकर के चली एंट्रेंस एग्जाम 2024 में तो 100% आप क्लियर कर लोगे, और नहीं तो फिर आपके पास तो प्रॉब्लम आएगा ही आएगा, ठीक है। तो ये आपके पास आपके लिए जो है एक संदेश है जो कि मैंने बताया एंट्रेंस एग्जाम 2024 जो कि आपका बहुत दिन नहीं है और आपके लिए जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट भी है, ठीक है। तो इतनी सारी चीज़ों को दोस्तों आपको लेकर के चलना है। बाकी दोस्तों मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। आज का वीडियो कैसा लगा दोस्तों आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, और नेक्स्ट आपको किस टॉपिक पे वीडियो देखना है आप हमें ये भी बता दीजिएगा ताकि अगली वीडियोस हम उस टॉपिक पे बना सकें।